हेलो एवरीवन, तो मेरे पास एक कमेंट आया था, जैसे कि मैं आपको साइड में शो कर देता हूँ। इन भाई ने पूछा था कि जैसे कि हम neo hair lotion use कर रहे हैं तो उसको यूज़ करना बंद कर देंगे, उसके बाद क्या हमारा हेयर फॉल बढ़ जाएगा या जो भी हेयर्स आए हैं वो अगेन से चले जाएंगे। तो आज की वीडियो में कम्प्लीटली बताऊंगा कि अगर आप neo hair lotion को छोड़ देते हो तो उसके बाद आपका हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा या जो भी हेयर्स आए हैं वो कम्प्लीटली चले जाएंगे। तो आज की वीडियो में कम्प्लीटली बताऊंगा, अगर आप neo hair lotion को यूज़ कर रहे हो, उसको यूज़ करना छोड़ देते हो तो जो भी हेयर्स आए हैं वो अगेन से शेड हो जाएंगे या कम्प्लीटली चले जाएंगे या नहीं जाएंगे। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले इस वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दो। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। ओके, तो पहले भी मैंने neo hair lotion पे वीडियो की थी, उसमें मैंने बताया था neo hair lotion work करता है या नहीं करता, और इसकी कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा है अगर आप लोग यूज़ करते हो इसको। तो अब आपका क्वेश्चन ये आता है कि इसको छोड़ेंगे तो हमारा हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा होने लग जाएगा, मतलब जो भी ऐसा है वो कम्प्लीटली चले जाएंगे, जैसे कि minoxidil यूज़ करने के बाद होता है। तो हाँ, अगर आप इसको यूज़ करना छोड़ दोगे तो आपके हेयर्स भी चले जाएंगे। तो क्यों जाएंगे आपके हेयर्स? तो सबसे पहले आप देख लो इसने वर्क कैसे किया है। तो जैसे कि इसमें मुझे, मैं आपको मेन एक इंग्रेडिएंट की बात करूँ तो सो पल्मेटो है, ठीक है, वो मेनली डीएसटी को ब्लॉक करने का काम करता है। अगर आपका डीएसटी ब्लॉक कर रहा है वो, ठीक है, जब तक आप उसको लगा रहे हो तो डीएसटी ब्लॉक रहेगा, मतलब आपके हेयर फॉल नहीं होने देगा, ठीक है। तो उसके कारण आपके न्यू हेयर्स आने लग जाएंगे। अगर आप उसको लगाना छोड़ते हो, जैसे कि फिनास्ट्राइड भी डीएसटी को ब्लॉक करने का काम करती है, अगर आप फिनास्ट्राइड ले रहे थे उससे आपको रिजल्ट्स मिल गया, तो अगर आपने फिनास्ट्राइड लेना बंद कर दिया है तो वापस आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई भी हो सकता है या हो जाएगा, तो उसके बाद आपका फिर से मतलब जो भी हेयर्स आए थे वो शेड होने लग जाएंगे। तो इसी तरह से इसका भी है। सो पल्मेटो आप अगर मतलब इस लोशन में सो पल्मेटो दिया गया है वो आपकी स्कैल्प में वर्क करता है। अगर आप स्कैल्प में लगाओगे तो इसके थ्रू आपके डीएसटी को ब्लॉक करेगा। अगर इसको लगाना बंद कर दोगे फिर डीएसटी ब्लॉक नहीं होगा, उसके बाद आपके हेयर्स अगेन से शेड होने लग जाएंगे। सेकंड सबसे मेन मैंने बताया था आपको, आप लोग इसके साथ डर्मा रोलर यूज़ कर रहे हो, जो भी डर्मा रोलर यूज़ कर रहे हैं उनको रिजल्ट्स मिल रहे हैं। ट्वेंटी एट हंड्रेड की मेडिसिन है, ठीक है, तो उसका भी आपको मतलब असर तब देखने को मिल रहा है, उसके साथ में आप अगर टू हंड्रेड रुपीज़ वाला डर्मा रोलर यूज़ कर रहे हो तो, तो उसी के बाद आपको रिजल्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अगर आप डर्मा रोलर यूज़ नहीं करोगे तो आपको इतने अच्छे रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलेंगे उसके साथ में। Because derma roller क्या वर्क कर रहा है, वो आपके ब्लड सर्कुलेशन को हाई कर रहा है। अब साथ में आप डर्मा रोलर भी यूज़ करना छोड़ दोगे, उसके बाद आपका ब्लड सर्कुलेशन भी धीरे धीरे लो हो जाएगा। वहाँ पे ब्लड सर्कुलेशन जो पहले हो रहा था उतना ब्लड सर्कुलेशन नहीं रहेगा, तो उसके बाद धीरे धीरे आपके शेड होने लग जाएंगे। होने को एकदम भी शेड हो सकता है, होने को मतलब धीरे धीरे भी शेड हो सकता है, ठीक है। और कुछ लोगों का जैसे कि मान लो डीएसटी के कारण हेयर लॉस नहीं था, न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी के कारण या स्ट्रेस के कारण टेम्परेरी हेयर लॉस हुआ था, तो वो इसको छोड़ेंगे तो उनका मतलब हेयर फॉल नहीं होगा अगेन से। बाकी जिन्होंने भी इसको यूज़ किया या यूज़ करना स्टार्ट किया था, अगर अब आप लोग इसको छोड़ोगे तो आपका हेयर फॉल होगा अगेन से, डेफिनेटली आपका हेयर फॉल होगा। हो सकता है अभी ना हो, होने को थ्री मंथ्स के बाद होना स्टार्ट हो जाएगा, पर आपका हेयर फॉल अगेन से ज़रूर होगा। इसी तरह से minoxidil के, अगर आप minoxidil को छोड़ोगे ये आपके मतलब अगर आप कोई भी मेडिसिन ये यूज़ कर रहे हो, आप हेयर फॉल का कोई भी ट्रीटमेंट ले रहे हो, अगर आपकी जब तक वो प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी तब तक आपका हेयर फॉल होगा। ये तो आपको मतलब एक बार प्रॉब्लम से बचा देते हैं, जैसे कि डीएसटी के कारण हो रहा है तो जब तक आप फिनास्ट्राइड लोगे या ये यूज़ करोगे तब तक आपका डीएसटी कंट्रोल में रहेगा, आपका हेयर फॉल नहीं होगा। जैसे ही आप यूज़ करना बंद करोगे वापस से डीएसटी आ जाएगा तो फिर से हेयर फॉल होने लग जाएगा। minoxidil यूज़ करोगे, minoxidil ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाएगी। अगर आपने इसको यूज़ करना धीरे धीरे छोड़ भी दिया, उसके बाद आपका ब्लड सर्कुलेशन मेंटेन नहीं रहता तो फिर से हेयर फॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप अपने ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन रख लेते हो आपका हेयर फॉल नहीं होगा। इसी वजह से डर्मा रोलर के अगर आप डर्मा रोलर के बिना बाद में ब्लड सर्कुलेशन उतना करवा पाते हो जितनी आपकी स्कैल्प को नीड है, कम्प्लीटली न्यूट्रिशंस वगैरह मिल सकते हैं, तो उसके बाद आपका हेयर फॉल नहीं होगा। बाकी जिनको main completely male pattern baldness हो रखी है, डीएसटी के कारण हेयर लॉस हुआ है, तो वो इसको कंटिन्यू यूज़ करना पड़ेगा। तो आप खुद सोच कर देखो, जहाँ पे minoxidil की आप थ्री बोटल्स आराम से ले सकते हो, थ्री से फोर बोतल आराम से ले सकते हो इतने रुपीज़ में, जहाँ आप ट्वेंटी एट हंड्रेड रुपीज़ पे कर रहे हो सिर्फ एक बोतल के लिए, तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली है, ठीक है। ये चीज़ आप देख कर भी चलो, ऐसा नहीं कि किसी ने आपको बोल दिया तो आप इस पर ही मतलब डिपेंड हो जाओगे या इसको लेने लग जाओगे, तो प्लीज़ इस चीज़ का ध्यान रखो। आपको सिर्फ अभी का देख कर नहीं चलना, आपको कम्प्लीटली देखना है कि आगे भी आपका हेयरफॉल ना हो, आपके हेयर्स बचे रहने चाहिए। तो इससे अच्छा अगर आपको मतलब कोई सीरम यूज़ करनी है तो आप सीरम यूज़ कर सकते हो, जैसे कि रिडेंसिल की सीरम आती है, रिडेंसिल प्रो कैपिल की। पर इस सीरम का भी ऐसे है, अगर आपको इसको छोड़ना है तो आपको मेन वो रीज़न पता होना चाहिए आपका हेयरफॉल हो किस रीज़न के कारण रहा है। अगर आपको वो रीज़न पता लग जाता है, आप उस रीज़न को सोल्व कर लेते हो, उसके बाद आप कुछ भी छोड़ सकते हो, ठीक है, चाहे minoxidil छोड़ना चाहते हो, बट एक वे से छोड़ी जाती है, ऐसा नहीं कि आपने एकदम से ही छोड़ दी। अब जैसे एकदम से आप neo hair lotion को छोड़ दोगे और जैसे डर्मा रोलर को छोड़ दोगे तो कम्प्लीटली बाल चले ही जाएंगे, क्योंकि आपने एकदम से ब्लड सर्कुलेशन लो कर दिया और डीएसटी भी जो था पहले मेंटेन रह रहा था, अब वो मेंटेन नहीं रहेगा, तो वापस से वो आपका टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होगा, डीएसटी अगेन से आने लग जाएगा, फिर अगेन से आपका हेयर फॉल स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए जो भी मतलब neo hair lotion use कर रहे हैं उनको भी ऐसा नहीं है कि आप इसको छोड़ दोगे तो आप काफ़ी ज़्यादा खुश हो रहे हो कि ये ऐसी चीज़ आ गई मार्केट में, हम इसको छोड़ भी देंगे तो भी हमारे हेयर्स जो आए हैं वो बचे रहेंगे, ऐसा कभी भी नहीं होगा। तो I hope आपको मैं अच्छे से समझा पाया हूँ। अगर आप neo hair lotion use कर रहे हो तो उसके बाद आपका हेयर फॉल होगा या नहीं होगा उसको छोड़ने के बाद। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे। ऐसी काफ़ी सारी वीडियोज़ आएंगी हेयर फॉल से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना ताकि सारी वीडियोज़ आप तक पहुंचती रहे, जिससे अगर आपका हेयर फॉल हो रहा है तो आपका हेयर फॉल रुक जाए, आपको मतलब जानने में आसानी हो कि क्या प्रोडक्ट आपके लिए बेस्ट रहेगा।